नमस्कार मेरे प्रिय सभी सम्मानित मित्रों एवं बच्चों, मैं Aishwarya Mishra, Santosh GS classes से मार्गदर्शक। आज 12 जनवरी को स्वामी विवेकानंद जी के जन्म दिवस पर हम सभी राष्ट्रीय युवा दिवस मना रहे हैं। मानव सेवा को सच्ची सेवा बताने वाले कलकत्ता में काली मंदिर के पुजारी तथा समाज सेवी रामकृष्ण परमहंस के प्रिय शिष्य नरेंद्र दत्त, जिन्हें बाद में स्वामी विवेकानंद जी के नाम से जाना गया, उनका जन्म 12 जनवरी अठारह को कलकत्ता के एक परिवार में हुआ था। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में जब भारत के अधिकांश लोग पाश्चात्य संस्कृति से प्रेरित थे और 18वीं सदी के इतिहास तक ही जानकारी उन्हें थी, मतलब जो है अपनी प्राचीन संस्कृति को भूल चुके थे, उन स्थितियों में स्वामी विवेकानंद जी ने प्राचीन संस्कृति एवं दर्शन को पुनर्स्थापित किया और कला, साहित्य, संस्कृति, गणित, विज्ञान के क्षेत्र में भारतीय संस्कृति के योगदान को बताया। यहाँ तक कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अठारह सौ तिरानवे में शिकागो विश्व धर्म संसद में उन्होंने भारत के मूल्यों, संस्कृति, दर्शन को वैश्विक पटल पर रखा। उन्होंने राजयोग, कर्मयोग तथा ज्ञान योग नामक पुस्तकों के माध्यम से बताया कि सभी के हितों में ही देश का हित निहित है। 19वीं शताब्दी के उत्तरार्ध में सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलनों में भी स्वामी विवेकानंद जी की महत्वपूर्ण भूमिका रही। अठारह सत्तानवे में बंगाल में हुगली नदी के किनारे बेलूर मठ में अपने गुरु रामकृष्ण परमहंस के नाम पर रामकृष्ण परमहंस मिशन की स्थापना की। नव हिंदूवाद के जनक, करोड़ों युवाओं के प्रेरणा स्रोत स्वामी विवेकानंद जी के मूल्य आज भी हम सभी के लिए उतने ही प्रासंगिक हैं। धन्यवाद।